कि हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको टॉप तरी मंतली इंकम प्लाइंस के बारे में बता हूंगा मतली इंकम प्लाइंस मतलब जो हाइब्रिट फंड्स होते हैं जिसमें तू थर्ड पैस्ता डेफ फंड्स में लगता है और वन थर्ड एक्विटी में लगता है उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे सब्सक्राइब बटन पे क् आपको लेटेस्ट वीडियो की इंफोर्मिशन मिलती रहेगी तो इन जो टॉप 3 फंड्स है उनमें सबसे पहला फंड है बिला सनलाइफ मंतली इंकम प्लाइन 2 वेल्थ 25 प्लाइन यह देखे एक 5 स्टार फंड है और इसका एसेट 1,985 क्रोर्स है और इसका एक्पेंस करते हैं तो अल्मॉस्ट 29 परसेंट एक्पिटी में है और 65 परसेंट में है और देखे 6 परसेंट कैश एंड कैश एक्पे लाइंट है इसमें नंबर आफ स्टॉक्स 53 हैं टॉप 10 जो होल्डिंग से 40 परसेंट है अब देखते हैं कि कितना इसने रिटर्न दिया है तो जब से लांच हुआ है तब से इसने 14.92 यानि की 15 परसेंट का रिटर्न दिया है और इसने मिनमाम इनस्मेंट एक हजार का है एडिशनल भी एक हजार है और SIB भी एक हजार के है एक साल से पहले निकाला और 15 परसेंट से जादा है तो एक परसेंट का एक साल के बाद कोई भी एक्जिट लोड नहीं है रिस्क ग्रेट एबरेज है और रिटर्न ग्रेट हाई है तो रिस्क एबरेज है न है और तीन साल में 16.42 परसंट दिया है जबकि अगर कैटिगोरी का देखते हैं तो कैटिगोरी का एक साल में 13.64 है और तीन साल में 12.54 है तो कैटिगोरी से बहुत अच्छा रिटर्ण इस फंड ने दिया है अब जो दूसरा फंड है वो है इसका जड़ा पॉर्टफोलियो दिखते हैं तो इसने 74.23 परसंट में रखा है और 1.4 परसंट कैश और सिर्फ 24.3 परसंट एक्टिटी में रखा है तो काफी उसे साब से देखा है तो से फंड है इसमें नंबर आफ स्टॉक्स 29 है नंबर आफ बॉंड्स त्याल में जिनके अपरेज मेंचिरोटी ने फिर्फिटी ने पेंट मेंच तो मेंट परसंट का फिर सक्टी परसंट काफी एक परसंट सी गमका स्टेस्ट रिसक्ट साइज है वी 100 16 पो अभी फिर्फो एकती पर्त और इसमें में मिन्माव इनवस्मेंट जो है पाँजार का इडिसनल लेकर रहा है इसमें जो SIP है जो मंतली SIP आप कर सकते हैं वो 1000 से कर सकते हैं इसका exist load थ्वड़ा सब्गें डिफरेंट है अगर एक साल के अंदर आप कैसा निकालते हैं तो तो 3% का exit load है अगर दो साल के एक साल के बाद या दो साल से पहले लगाते हैं निकालते हैं पैसा तो 2% का है और उसके बाद अगर पैसा आप निकालते हैं दो सेवन थाटी वन देश्ट चेले के 1095 डेश्ट के लिए तो 1% का exit load है और उसके बाद अगर आप निकालते हैं तो आपको कोई exit load नहीं तो अल्मस्त समझे कि तीन साल बाद अगर पैसा निकालते हैं तो कोई exit load नहीं उससे पहले पैसा निकालेंगे तो exit load है वैसे भी अग पैसा लगा रहे हैं तो अगर तीन साल से ज्यादा का आपका time origin है तभी इसमें पैसा लगा यह क्योंकि एक दू साल में हो सकता है अगर market खराब हो तो return negative में हो सकता है बट तीन साल यह स्यादा के लिए लगाएंगे तो आपको अच्छा return में ले रहा है इसका performance देखते हैं एक साल में 14.4% दिया है और तीन साल में 15.83% दिया है काटिग्री में देखे 11.33% काटिग्री के हिजाब से इसने काफी अच्छा return दिया है इसके बाद जो हमारा तीसरा fund है वह है S.B. Magnum Children's Benefit Plan यह भी देखे डारेक्ट प्लान यह से मैं रिक्मेंट करता हूं यह भी एक 5- इस्टार फंड है यह काटिग्री की हाइब्रिड डेप्ट-oriented conservative है तो conservative इसलिक है इसने ज्यादार पैसा अपना debt में लगा रहा है यह देखे 72% 72.3% debt में है और cash equivalent में 2.16% है और equity में 25.54% है इसमें देखे नंबर of stocks 23 है नंबर of bonds returns 13 है और अगर इसका return देखते हैं तो यह देखे इसका asset size 45 crore है इसका expense ratio 1.8% है और दूसरे जो पहले दो पनो fund से उनके completion में इसका थोड़ा सा expense ratio ज्यादा है बट रिटर्न के हिसाब से यह एक अच्छा fund है देखिए जब से launch हुआ है तब से इसने 15% से ज्यादा car return दिया है इसमें minimum investment 5000 का है एडिशनल 1000 का है और SIP इसमें आप 500 का सकते हैं इसमें भी exit load वैसे है जैसे ICC potential children plan का था तो इसमें भी अगर एक साल के अंदर निकालते हैं तो 3% 2 साल के अंदर निकालते हैं 2% 3 साल के निकालते हैं और 3 साल के बाद अगर पैसा निकालते हैं तो कोई भी exit load नहीं है तो अच्छे return के लिए और कम risk के साथ अच्छे return के लिए यह अच्छा fund है देखिए इसमें एक साल में 20% का return दिया और 3 साल में 16.36% का return दिया है जो कि उसके category से काफी अच्छा return है तो आप ज बच्चों के study के लिए या किसी और काम के लिए पैसे एकटा करने हैं और आपको 14-15% का return चुगी है तो आप इन तीनों में से किसी भी fund में पैसा लगा सकते हैं यह आपको safety के साथ एक अच्छा return देगे I hope आपको यह वीडियो पसंदाया होगा प्लीज लाइक कीजिए और मेरे चैनल को subscribe कीजिए thank you